हालो नुश्कार दोस्तों अप्रसवागत है हमारे चैनल देव इनफर्मेटिव लॉक्सपर यहां पर हम सिनमेटोग्रफी और फटोग्रफी से रिलेटड जो क्वेरीज होती हैं उनको रिजॉल्व करते हैं और आगे जो जानकारी होती है वह आप तक मुझाते हैं तो आज का वीडियो है हमारे कुछ क्विश्चन थे कि 2021 में 50,000 के अंदर आपको कौन से अच्छे एवलेबल है मार्केट में तो उससे रिलेटड हम बात कर लेते हैं तो अभी जैसा कि हमारे पास है निकाउन का 5600 यह D5600 है हमें 48,000 के रेंज में मिलता है और इसके साथ हमें 18 18-55 यह एक लेंज भी मिलेगा यह काफी पुराना गैमरा है में और मार्केट में काफी टाइम से काउंप कर रहा है इस रेंज में अच्छा है और इसके कलर्स और इसकी पेसिक पीश्चेंस हैं काफी अच्छी हैं दूसरा हम बात करते हैं Sony का A600 A6000 जो Sony का A6000 है यह एक मिर अच्छा काम कर सकते हैं और अगर आप मिरर लेस में शिफ्ट होना चाहते हैं और शुरुबात में आपके बाद काम है तो आप यहां से शुरुबात कर सकते हैं तीसरा हमाई पास है Canon M200 यह प्रफेशनली तो नहीं बोलूँगा इस गैमरे को अगर आप फैमली के अपने प लिए यह काफि अच्छा कैमरा हो जाएगा और चोथा है अपना Canon का 200D Mark II यह पहले कैमरा आया था इसका सेकेंड वर्जान है 200D Mark II यह आपको मिलेगा 51,000 की रेंज में इसके साथ आपको एक 1850 का जूम लेंज भी मिलेगा तो आप इससे अच्छा काम कर पाएंगे इसकी बैटरी लाए भी काफी अच्छे और एक सेमी प्रोफेशनल कैमरा है यह क्रॉप बोर्डी है सारे ब X-T200 आपका वीडियो के लिए काफी अच्छा कैमरा है और यह थोड़ा सा आप जाता है मिन्स 55,500 की रेंज में आपको मिलेगा इसके साथ आपको एक 1545 का जूम लेंज मिलेगा तो यह वीडियो जिसको करने है उसके लिए काफी अच्छा है तो आप इसको ले सकते हैं तो अच्छी के साथ अगर आपको जाना है और वीडियो में ज्यादा आगाम करते हैं तो अब इसको जरूर कंसीडर करें तो यह हमारा आज का वीडियो था आपके 50,000 की रेंग में हमाई पास जो बेस्ट कैमरे अबलेबल है मार्केट में आप उससे रेलेटेड है आगे भी आ आपके पूबनि यह उस मापक पूबन तो